hello friends, कैसे हैं आप सब? आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ ये तवे पर ही बना हुआ बहुत ही टेस्टी सा सैंडविच, जिसे कोई भी बड़े आराम से बना लेगा और खाने में तो ये इतने टेस्टी लगने वाले हैं कि आप पूछिए ही मत कि बच्चे हों या बड़े आपसे रोज़ ही नहीं बनवा कर खाएँगे। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं रेसिपी को। पसंद आएगी तो शेयर लाइक ज़रूर कीजिएगा। आप देख सकते हैं कितने अच्छे और crispy सैंडविच हमारे बनकर तैयार हुए हैं। तो इन सैंडविच के लिए सबसे पहले हम बना लेते हैं चटनी। तो इसके लिए ले लिया मैंने थोड़ा सा फ्रेश धनिया, कुछ पुदीना, तीन से चार हरी मिर्चें, एक इंच अदरक का टुकड़ा और ये पाँच से छः कलियाँ लहसुन की। अब इन सारी चीज़ों को डाल लेते हैं एक मिक्सी के जार में। पहले धनिया डाल लिया है, पुदीना, हरी मिर्ची, अदरक, लहसुन और अब आप इसमें डाल लें दो चम्मच डेसिकेटेड कोकोनट या तो फिर मूंगफली आपके पास रोस्टेड हो उन्हें भी डाल सकते हैं और आधा नींबू का रस डाल दें। और अब डाल दें थोड़ा सा जीरा, नमक, थोड़ा सा हींग और ये मैं डाल रही हूँ इसमें भुजिया वाली जो सेव आती है वो। और अब आपकी चटनी ग्रीन रहे इसके लिए आप इसमें डाल दें तीन से चार क्यूब आइस की। और अब थोड़ा सा पानी डालते हुए आप इस चटनी को पीस लें। देखिए मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डालते हुए इसे एकदम फाइन सा पीस लिया है। आइस क्यूब डालने से आपकी चटनी कभी तक भी रखेंगे तो वो एकदम ग्रीन कलर की ही बनी रहेगी। और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी हमारी जो ये चटनी है वो बनकर तैयार हुई है। आप तीन से चार दिन इसे स्टोर करके फ्रिज में भी रख सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट प्रोसेस पे अब मैंने रख लिया एक पैन और इसमें डाल दूँगी एक से दो चम्मच ऑयल की। अब मैंने ले ली कुछ सब्जियाँ। ये मैंने वन फोर्थ कप थोड़ी सी बारीक ग्रेट की हुई शिमला मिर्ची, थोड़ी सी प्याज और थोड़ी सी गाजर ले ली है। सब्जी आप अपनी पसंद के अकॉर्डिंग कोई भी ले सकते हैं। अब आप क्या करें, जैसे ही तेल गर्म होता है इसमें डाल दें एक पिंच हींग, आधा चम्मच राई और आधा चम्मच जीरा और इन तीनों चीज़ों को अच्छे से तड़कने दें। जैसे ही ये तीनों चीज़ें तड़कें, अब मैंने ले ली थोड़ी सी कटी हुई अदरक और दो से तीन कटी हुई हरी मिर्चें और इन्हें भी हल्का सा रोस्ट कर लें। अब जैसे ही ये सारी चीज़ें भुने, आप इसमें डाल दें प्याज और प्याज को बस हमें थोड़ा सा सॉफ्ट होने तक पकाना है, बहुत ज़्यादा ब्राउन हमें प्याज को नहीं करना है। बस इतना कि ये हल्की सी ट्रांसपेरेंट होने लगी, बस उतनी हमें प्याज को पका लेना है। जैसे ही प्याज ट्रांसपेरेंट हो, आप इसमें डाल दें बाकी की सब्जियाँ, गाजर, कैप्सिकम और अब इन सारी चीज़ों को मिक्स करें प्याज के साथ। अब हमें इन सब्जियों को बस हल्का सा कुक करना है, मतलब इनका क्रंचीपन बना रहना चाहिए, बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। और अब इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो सबसे पहले एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच नमक, आधा चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, आधा चम्मच चाट का मसाला और आधा चम्मच गरम मसाला। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके बस एक मिनट भूनें, जिससे मसालों का कच्चापन भी ख़त्म हो जाए और एक अच्छी सी खुशबू इनमें आने लगे।
जैसे ये सारी चीज़ें भुने तो आप इसमें डाल दें तीन से चार मैश किए हुए आलू। मैंने इन्हें बहुत ज़्यादा बारीक नहीं किया है, बस जैसे थोड़ा सा हल्का सा थोड़े चंक्स इसमें रहने दिए हैं, उतना ही मैंने आलू को मैश किया है। और अब इन आलू को आप सारी चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स कर लें और मिक्स करके दो से तीन मिनट इन सारे मसालों के साथ भून लें, जिससे बहुत ही अच्छा चटपटा सा फ्लेवर आपकी पूरी इस फिलिंग में आ जाएगा। देखिए, मैंने काफ़ी अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब इसमें मैं डाल रही हूँ आधा चम्मच चिल्ली फ्लेक्स और आधा चम्मच ही ऑर्गेनो। इससे क्या होगा कि बहुत ही अच्छा टेस्ट आपकी इस फिलिंग में आएगा। एक बार आप ज़रूर ट्राई करें इसे और इसे भी मिक्स कर लें और अब गैस का फ्लेम बंद कर दें और इसे ठंडा होने दें। तो अब मैंने ले ली चार स्लाइस ब्रेड। ये मैंने बड़े साइज़ की ब्रेड लिया, आप कोई भी ब्रेड ले सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो। अगर वाइट नहीं लेना चाहते हैं तो ब्राउन आटा ब्रेड जो भी आपको पसंद हो आप उन्हें ले सकते हैं। और ये मैंने ले ली थोड़ी सी चिल्ली सॉस। तो चलिए अब सैंडविच बनाना स्टार्ट करते हैं। अब आपको क्या करना है, दो स्लाइस लेनी है और सबसे पहले एक स्लाइस पर लगा लेना है बटर। बटर लगाने से बहुत ही अच्छा टेस्ट सैंडविच में आता है। मार्केट में बटर ज़रूर लगाया जाता है, तभी वो जो सैंडविच का टेस्ट है वो एकदम अलग हट कर आता है। और अब एक पीस पर आप लगा लें ग्रीन चटनी, अच्छे से स्प्रेड करें। देखिए मैंने काफ़ी अच्छे से ग्रीन चटनी को स्प्रेड कर लिया है। और दूसरी ब्रेड पर आपको लगा लेनी है tomato sauce, chilli sauce, Schezwan chutney, जो भी फ्लेवर की सॉस आप पसंद करते हैं आप उसे लगा सकते हैं। तो मैंने ये रेड चिल्ली सॉस ली है और इसमें थोड़ी सी टोमेटो सॉस मिक्स कर दी है, तो मैंने इसको लगा दिया है। अब इस पर आप लगा लें एक ग्रीन चटनी वाले सैंडविच के ऊपर आलू वाली फिलिंग। अच्छे से फिलिंग को लगा लें पूरी ब्रेड पर फैलाते हुए। हाथों से फैलाएंगे तो ज़्यादा अच्छे से लगेगी इस तरीके से। बस किनारों से थोड़ा अंदर की तरफ लगाएं जिससे ये बाहर ना निकले। देखिए मैंने काफ़ी अच्छे से जो आलू के मसाले को लगा लिया है। और अब आप दूसरी स्लाइस उठाकर इस तरीके से कवर कर दें। तो लीजिए आपका ये सैंडविच एकदम तैयार है सिकने के लिए। इस तरीके से आप दूसरे सैंडविच भी बना लें। देखिए मैंने फ़िलहाल दो सैंडविच रेडी कर लिए हैं। अब मैंने ले लिया एक तवा और उस पर मैं लगाऊंगी बटर। अगर आप सैंडविच को बटर में सेकेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, लेकिन अगर बटर ना हो तो आप घी, ऑयल जो भी आपको पसंद हो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और गैस का फ्लेम कम रखें। और अब इस सैंडविच को आप crispy होने तक लो मीडियम फ्लेम पर कुरकुरा होने तक सेक लें। ज़्यादा हाई फ्लेम पर बिल्कुल ना सेकें, क्योंकि हाई फ्लेम पर क्या होगा, ये बहुत जल्दी जलने लगेगा लेकिन क्रिस्पीपन नहीं आ पाएगा। अब मैंने ऊपर से भी बटर लगा लिया है। तीन से चार मिनट एक साइड सिकने में लगेंगी आपके। देखिए करीब तीन चार मिनट हो गए हैं एक तरफ से सिकते हुए। और अब आसानी से इसको टर्न कर लें। देखिए एक तरफ से कितना अच्छा गोल्डन कलर हमारे सैंडविच में आ गया है और आप देख सकते हैं काफ़ी crispy भी हो गया है। और इस तरीके से आप दोनों तरफ से अच्छे से अलटते पलटते हुए सैंडविच को एकदम crispy होने तक सेक लें।
देखिए, मैंने काफ़ी अच्छे से गोल्डन होने तक इस सैंडविच को सेक लिया है। बस अब आप इसे निकाल लें और अब कर लें इसको कट। जैसे भी डिज़ाइन में आप इसे कट करना चाहते हैं या जितने भी पीसेस, आप इसके दो पीसेस भी कर सकते हैं और चाहे तो चार पीसेस भी कर सकते हैं। देखिए, आप देख सकते हैं अंदर से भी कितनी प्यारी ग्रीन और रेड लेयर इसकी नज़र आ रही है। तो लीजिए, हमारा ये बहुत ही टेस्टी चटपटा सा आलू का सैंडविच सर्व के लिए तैयार है। आप देख सकते हैं कितने अच्छे सैंडविच हमारे बनकर तैयार हुए हैं। तो अगर आपको ये रेसिपी यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर करें और अपना अनुभव मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। और अगर पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आप भी बनाइए टेस्टी से सैंडविच। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।